अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। जी तो स्टूडेंट्स, आज मीटिंग हुई है saeed ghani सर की और 9th class, 10th class, first year और सेकंड ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं Sindh Board के, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं। और अपनी इसी वीडियो में मैं Sindh Board के स्टूडेंट्स के साथ साथ पंजाब बोर्ड के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी कुछ अपडेट्स वगैरह शेयर करूँगी। और उससे पहले वो स्टूडेंट्स जो मेरे चैनल पर न्यू हैं और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। Thank you so much. और Board Exams 2021 से रिलेटेड अभी तक जितनी भी अपडेट्स रही हैं वो तमाम मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी हुई हैं। मजीद जैसी अपडेट्स वगैरह आती रहेंगी वो भी मैं साथ साथ इंशाल्लाह आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी। जी तो स्टूडेंट्स, जैसा कि मैंने आपसे कहा है कि आज saeed ghani सर की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स तो आ चुकी हैं जो मैं आपके साथ अभी शेयर करने लगी हूँ। कुछ मजीद अपडेट्स वगैरह आएंगी वो इंशाल्लाह मैं अपनी नेक्स्ट वीडियोज़ में आपके साथ शेयर कर दूँगी। और अभी तक जो अपडेट्स वगैरह आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के सामने आई हैं वो ये हैं कि जैसा कि इससे पहले मीटिंग हुई थी और ये फाइनलाइज हुआ था कि जुलाई में पहले 10th class के एग्जाम्स होंगे और 10th class के एग्जाम्स के बाद फिर 12th class के एग्जाम्स लिए जाएंगे। और अब इस वक्त स्क्रीन पर आपके सामने जो अपडेट्स वगैरह शेयर हो रही हैं ये आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस की हैं। अगर कोई इस न्यूज़ को डायरेक्टली जाकर देखना चाह रहे हैं तो कमेंट कर दें, मैं इस न्यूज़ का सोर्स शेयर कर दूंगी। आप लोग खुद भी अगर जाकर देखना चाहें तो देख सकते हैं। आज की जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं वो ये हैं कि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये फाइनलाइज किया गया। यहाँ पर जो सेकंड पॉइंट है वो आप लोग खुद भी देख सकते हैं कि जुलाई के मंथ में पहले 10th class के एग्जाम्स होंगे और उसके फ़ौरन बाद 9th class के एग्जाम्स कंडक्ट करवाए जाएंगे, उसके बाद सेकंड ईयर के एग्जाम्स कंडक्ट करवाए जाएंगे और सेकंड ईयर के एग्जाम्स के फ़ौरन बाद फर्स्ट ईयर के एग्जाम्स कंडक्ट करवाए जाएंगे। और उसके बाद जो थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि इस बात पर भी इत्तफाक किया गया कि सिर्फ इख्तियारी मज़ामीन के ही इम्तिहान लिए जाएंगे, यानी कि आपके भी सिर्फ इलेक्टिव सब्जेक्ट्स के ही एग्जाम्स होंगे बाकी बोर्ड्स की तरह, जैसे कि shafqat mehmood सर ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अनाउंसमेंट कर दी थी। बाकी इसके अलावा जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि आपकी एग्ज़ाम्स के 45 डेज़ के बाद जो है वो रिजल्ट्स अनाउंस होंगे और पहले मरहले में 10th class और 12th class के जो रिजल्ट्स हैं उनको अनाउंस किया जाएगा ताकि वो नेक्स्ट डिफरेंट कॉलेजेस में, डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन ले सकें। और जो 9th class और फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं उनके जो एग्ज़ाम्स होंगे उसके बाद उनका जो रिजल्ट है वो ज़रा लेट ही आएगा, पहले 10th class और 12th class का आएगा, पहले 10th class और 12th class का रिजल्ट आएगा और उसके बाद फिर 9th class और फर्स्ट ईयर का रिजल्ट आएगा। और नेक्स्ट यहाँ पर ये बात की जा रही है कि जो कोविड की सिचुएशन है वो पहले से तो इम्प्रूव हुई है, पहले से बेटर है, लेकिन फिर भी कोरोना एग्जिस्ट तो कर रहा है, कोरोना के केसेस फिर भी आ रहे हैं, इसलिए जितने भी तलीमी अदारे हैं उनमें 50% जो अटेंडेंस है उसके साथ ही उनको ऑपरेट किया जाएगा। सो, आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसकी जो अभी तक अपडेट्स वगैरह मिली हैं वो यही हैं जो मैंने आपके साथ शेयर कर दी हैं। मजीद अगर कुछ अपडेट्स वगैरह मिली आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो वो भी इंशाल्लाह मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूँगी। ये तमाम अपडेट्स थी Sindh Board के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए। बाकी इसके अलावा अगर मैं पंजाब बोर्ड के स्टूडेंट्स की बात करूँ तो पंजाब बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट तो ये है कि पेपर पैटर्न के हवाले से पंजाब बोर्ड की तरफ से जो अपडेट्स आई हैं वो ये हैं कि पेपर पैटर्न सेम वही रहेगा जो लास्ट ईयर से फॉलो होता आ रहा है। जैसा कि आपने न्यूज़ सुनी थी कि 70% एम सी क्यूज़ कर दिए जाएंगे। सो पंजाब बोर्ड ने ये क्लियर अपडेट्स दे दिए हैं कि जो पेपर पैटर्न है वो सेम प्रीवियस पेपर पैटर्न की तरह ही रहेगा, पेपर पैटर्न चेंज नहीं हो रहा और ना ही पेपर की टाइमिंग चेंज हो रही है। बाकी इसके अलावा पंजाब बोर्ड के जो स्टूडेंट्स हैं उनके जो स्केड्यूल्स वगैरह हैं वो आ चुके हैं, डेट शीट्स वगैरह भी आ चुकी हैं, जो प्रपोजल डेट शीट्स हैं इन्हीं प्रपोजल डेट शीट्स को अब अप्रूव किया जाएगा और वेबसाइट्स पर अपलोड कर दिया जाएगा।
जब वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया इंशाल्लाह वो भी मैं आपके साथ शेयर कर दूँगी। बाकी इसके अलावा Sindh Board की भी जब एग्जैक्ट स्केड्यूल्स वगैरह और डेट शीट्स वगैरह आएंगी वो भी मैं आपके साथ शेयर कर दूँगी। सो अभी तक यही अपडेट्स थी। मजीद अपडेट्स के लिए टच रहें। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़। Thank you so much.